दोस्तों स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम 18 और 19 अगस्त के सभी इंपॉर्टेंट currentaffairs को कवर करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज के Prelims mantra की। अगर बात की जाए पहले आर्टिकल की तो इसमें हम बात करेंगे कत्थचीवु आइलैंड के बारे में। सबसे पहले इसकी लोकेशन जान लेते हैं। देखिए, एक तरफ श्रीलंका का जाफना एरिया और दूसरी तरफ इंडिया का रामेश्वरम एरिया, इन दोनों के बीच में लोकेटेड है ये कत्थचीवु आपका आइलैंड। 1974 से पहले ये भारत की एक टेरिटरी हुआ करती थी, लेकिन बाद में भारत ने इस एरिया को ससीड कर दिया था श्रीलंका को। मतलब उससे पहले भारत इसे एडमिनिस्टर करता था और उस समय यहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं रहते थे। बट हुआ क्या है अभी हाल के सालों में, ये क्यों एक मुद्दा बना हुआ है? देखिए, भारत के फिशरमैन्स काफ़ी सालों से इस एरिया में जाते थे। मतलब आप ये मान के चले जब से अंग्रेज और या उससे पहले भी भारत के फिशरमैन इस एरिया में आया जाया करते थे। बट अभी हाल फिलहाल में श्रीलंका ने इस एरिया में इंडियंस के आने पे बैन लगा रखा है। अब कई बार फिशिंग के लिए जाते हैं हमारे जो मछुआरे हैं, इनको यहाँ पर जाने पर अरेस्ट कर लिया जाता है। तो इस वजह से यहाँ पर जो तमिलनाडु के सीएम है वो ये कह रहे हैं कि भाई हमें ये एरिया वापस से लेना चाहिए श्रीलंका से। अब इस एरिया के बारे में थोड़ी और बातें कर लेते हैं। देखिए, अगर इसके साउथ में बात करें इस एरिया की, तो यहाँ पर आपको गल्फ ऑफ मन्नार देखने को मिलता है। अगर नॉर्थ की बात की जाए ये एरिया, यहाँ पर आपको एक स्ट्रेट देखने को मिलती है जिसे हम पाल्क स्ट्रेट के नाम से जानते हैं। तो इस एरिया के बारे में आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम जानेंगे पीनल रेट को। देखिए, पीनल इंटरेस्ट रेट क्या होता है। मान लीजिए आपने किसी बैंक से पैसा बोरो किया, आपने बोरो किया एक लाख रुपए, जिसकी आपको मंथली इंस्टॉलमेंट देनी थी दस हज़ार की, बट कुछ कारणों की वजह से आप ईएमआई पे नहीं कर पाए। तो यहाँ पर एक बोरोवर के अंदर आप डिसिप्लिन लाना चाहते हैं, इसके लिए बैंक यूज करते हैं पीनल इंटरेस्ट रेट। अब इससे कई बारी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि कोई भी बैंक इसके बारे में ट्रांसपेरेंट नहीं है, कुछ रीजनेबलनेस नहीं है कि यहाँ पर किस आधार पे इतना ज़्यादा पीनल इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाता है। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए आरबीआई ने एक फ्रेश गाइडलाइंस इशू की है, जो कि एप्लीकेबल होगी आपकी बैंक्स के ऊपर, एनबीएफसीज के ऊपर और बाकी लेंडर्स के ऊपर भी। ऑल्दो ये पेमेंट बैंक्स के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगी, बट यहाँ कोशिश क्या की जा रही है, देखिए पीनल इंटरेस्ट रेट को हम चेंज करना चाहते हैं पीनल चार्जेस से, जो कि पहले से ही प्री डिफाइंड होंगे। और यहाँ पर अगर कोई बॉरोवर अपने कॉन्ट्रैक्ट को ब्रेक करता है, या आप ये समझे कि किस्त को टाइम पे नहीं पे करता है, उस केस में उसके ऊपर ये पीनल चार्जेस लगेंगे। तो यहाँ पर आरबीआई ने कुछ फ्रेश गाइडलाइंस इशू की है, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए था। रेस्ट इसमें और ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे कालका शिमला हेरिटेज रेलवे लाइंस के बारे में। देखिए, अभी रिसेंट टाइम में हुआ क्या है, आप सभी को पता होगा हिमाचल में बहुत सी बारिश आई है। हिमाचल में बारिश आने की वजह से अभी रिसेंटली से स्टेट नेचुरल क्लेमिटी का टैग भी दिया गया है। अब इस बारिश की वजह से यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट यानी कि माउंटेन रेल्स ऑफ इंडिया, इसमें आती है आपकी कालका शिमला रेलवे लाइन।
इसको काफ़ी असर पड़ा है। 94 किलोमीटर की ये आपकी रेलवे लाइन काफ़ी एरिया में ध्वस्त हो गई है। मतलब आप ये देखिए यहाँ पर नीचे इसके ज़मीन है ही नहीं, तो कुछ ऐसा सा इम्पैक्ट देखने को मिला है। तो अब इस डैमेजेस को ठीक करने के लिए चार हफ्तों के लिए इस रेलवे लाइन को बंद किया जाएगा। अब ये रेलवे लाइन आपकी बिल्ड कब की गई थी, तो याद रखना 1893 से 1903 के बीच में हर्बर्ट हार्टिंगन की लीडरशिप में इसे बिल्ड किया गया था। तो that is what you have to remember. World heritage site के बारे में एक अलग से हम कभी वीडियो कवर करेंगे तो उसमें हम सभी को डिस्कस कर लेंगे, बट फिलहाल के लिए आपको अभी कालका शिमला हेरिटेज साइट के बारे में पता होना चाहिए था, बिकॉज हो सकता है UPSC इसके बारे में आपसे सवाल पूछ ले। अब ये इकलौती साइट नहीं है, मतलब ऐसी रेलवे लाइन आपकी इकलौती नहीं है। दार्जिलिंग एरिया में भी आपकी ऐसी ही एक रेलवे लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आती है। एंड नीलगिरी एरिया में भी आपको ऐसी एक रेलवे साइट देखने को मिलती है। तो ये तीनों को याद रखना, हो सकता है UPSC आपसे इसके बारे में कभी पूछ ले, मैच द फॉलोइंग टाइप में या कुछ स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन आ जाए, तो इतनी इन्फॉर्मेशन हमारे लिए काफ़ी है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे हैती के बारे में। अभी यहाँ पर हुआ क्या है कि दो गैंग्स के बीच में लड़ाई चल रही है जनवरी से, जिसके कारण लगभग 2400 लोगों की डेथ हो चुकी है। तो इस वजह से ये एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए ये अपना लैंड बॉर्डर शेयर करता है यहाँ पर क्यूबा से नॉर्थ या नॉर्थ वेस्ट की तरफ। अगर ईस्टर्न साइड पे बात करें तो आपको डोमिनिकन रिपब्लिक देखने को मिलता है। इसके अलावा मरीन टाइम बॉर्डर ये जमाइका के साथ शेयर करता है। इसके आसपास आपको ये कैरेबियन सी देखने को मिलता है और इस तरफ आपको अटलांटिक ओशन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में इस लोकेशन के बारे में आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम लोकेशन जानेंगे नॉर्थ कोरिया की। नॉर्थ कोरिया ने अभी हाल ही में इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल को टेस्ट किया and one of the most powerful step है इनके लिए, क्योंकि अब यहाँ पर ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे वो यूएसए को भी टारगेट कर सके। अभी तक तो जब भी यूएसए इनके साथ कोई भी इशू क्रिएट करता था तो ये कहते थे कि हम साउथ कोरिया को मार देंगे, बट यहाँ अब ये इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल अगर डेवलप हो जाती है, जिसमें आशंका ये लगाई जा रही है कि चाइना और रशिया इसकी मदद कर रहे हैं, इसके बाद ये कहीं ना कहीं यूएसए के अलावा जैसे साउथ कोरिया, जापान और खुद यूएसए के लिए एक बड़ा संकट बन सकता है। अब यहाँ आपको इसकी लोकेशन के बारे में पता होना चाहिए। देखिए इसके नॉर्थ में आपको दो इंपॉर्टेंट कंट्रीज देखने को मिलते हैं, एक तो चाइना हो गया और दूसरा रशिया। साउथ में आपको साउथ कोरिया देखने को मिलता है, यहाँ पर कोरियन स्टेट है। अगर बात की जाए इसके वेस्टर्न साइड में तो आपको येलो सी देखने को मिलता है और ईस्टर्न साइड में आपको देखने को मिलता है सी ऑफ जापान। इसका मरीन टाइम बॉर्डर अगर आप देखें तो आसपास वैसे कोई ज़्यादा कंट्रीज तो नहीं देखने को मिलती हैं, बट यहाँ थोड़ा सा आप ईस्टर्न साइड और जाएंगे तो यहाँ पर आपको जापान देखने को मिल जाता है। तो इस आर्टिकल में आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की।
अभी रिसेंटली एक आर्टिकल पब्लिश हुआ जिसमें ये कहा जा रहा है कि मनरेगा के लिए, मतलब जितने भी वहाँ पर साइट्स वगैरह चल रही है उनके लिए हम क्वालिटी और प्रोग्रेस को मॉनिटर करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो गाइडलाइंस है ये इशू की गई है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल के द्वारा। यहाँ आपको याद रखना है कि भाई सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी और मॉनिटरिंग के लिए नहीं, बल्कि हम यहाँ पर ये भी चेक करना चाहते हैं कि भाई कैसा काम चल रहा है, ऑनगोइंग वर्क का सर्वे करना हो उसके लिए, या इंस्पेक्ट करना हो इनकम्प्लीट काम को इसके लिए, और क्या इम्पैक्ट होगा उस मनरेगा साइट के बनने से, इसको जांचने के लिए भी हम ड्रोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है। एक अम्बुड्समैन होगा हर एक डिस्ट्रिक्ट में, इसकी सैलरी जो प्रोवाइड की जाएगी वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा की जाएगी, सेंटर इसके लिए कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं पे करेगा। अब उनको कहीं भी कोई वेजेस से रिलेटेड वर्क के बारे में कंप्लेंट आती है या ऐसी कोई कंप्लेंट आती है कि भाई साइट पे मशीन्स का इस्तेमाल हुआ है या बियॉन्ड अप्रूवल कोई काम चल रहा है, इन चीज़ों की जांच के लिए इस ड्रोन का इस्तेमाल कर सकेंगे ये। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में आपको इसके बारे में तो इतना ही जानना था। अगर मनरेगा के बारे में बात की जाए तो one of the world's largest work guarantee programme है ये, जिसे शुरुआत की गई थी 2005 में, मतलब राइट टू वर्क कह सकते हो आप यहाँ। इसके तहत ये कहा गया था कि 100 दिन का काम प्रोवाइड किया जाएगा हर अनएम्प्लॉयड को, अडल्ट मेंबर को, किसी भी रूरल हाउस होल्ड में एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर। इसमें जो काम प्रोवाइड किया जाएगा वो अनस्किल्ड मैनुअल वर्क होगा। अगर हाल फिलहाल की बात की जाए तो लगभग इसके अंडर आप देखते हैं 15 करोड़ लोग एक्टिव वर्कर्स हैं। अब एक तरह से ये लीगल राइट है, तो यहाँ पर हमारी कोशिश रहती है कि हम कैसे ये जो क्रॉनिक आपकी पावर्टी वाला इशू है, मतलब बहुत लंबे समय से जो लोग पावर्टी में आते हैं उसको कैसे दूर कर सकें। इसमें एक फोकस ये भी रहता है कि हम कैसे वुमेन एम्पावरमेंट को प्रमोट कर सकें। इसमें ये कहा जाता है कि ऑलमोस्ट वन थर्ड जो बेनिफिशरीज रहेंगी वो महिलाएं रहेंगी। और इसमें हम ये भी इंश्योर करते हैं कि जो मिनिमम वेजेस एक्ट है हमारा 1948 का, हम उसको फॉलो करें। अब यहाँ अगर किसी इंसान को 15 दिन के अंदर काम प्रोवाइड नहीं करवा पाती है गवर्नमेंट, तो उस केस में उसे बेरोजगारी भत्ता मिलता है। और यहाँ पर ग्राम सभा को ये कहा जाता है कि भाई जो भी काम दिया जाएगा उसमें 50% काम में उनकी रजामंदी होनी ज़रूरी है। अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना, हो सकता है UPSC इसको स्टेटमेंट में यूज़ करे, ये एक डिमांड ड्रिवन स्कीम है, मतलब अगर कोई लोग काम आपके पास मांगने आएंगे तभी आप काम प्रोवाइड करेंगे, किसी को घर बैठे ये काम नहीं प्रोवाइड करते। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको याद रखनी है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे फ्लड फोरकास्ट ऐप के बारे में, जो कि अभी रिसेंटली वाटर कमीशन ने लॉन्च किया है। अब देखिए इस फ्लड फोरकास्ट ऐप की बात किए रहता हूँ, इसका नाम रखा गया फ्लड वॉच।
इसमें हम एक दिन एडवांस में फ्लड की जानकारी दे पाएंगे लोगों को और एडवाइजरी लगभग सात दिन पहले ही प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब मान लीजिए जैसे ये भारत का नक्शा है, अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग कलर से आप मैप को दर्शाएंगे, जहां पर ग्रीन कलर का मतलब है कि सिचुएशन बिल्कुल नॉर्मल है। अगर नॉर्मल से थोड़ी ख़राब होती है तो यहाँ पर येलो कलर का इस्तेमाल किया जाएगा और जब बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाएगी कंडीशन तो उस केस में ऑरेंज कलर का इस्तेमाल किया जाएगा। साथ के साथ एक्सट्रीम सिचुएशन में यहाँ पर रेड कलर का इस्तेमाल किया जाएगा। अब लगे हाथ हम सेंट्रल वाटर कमीशन के बारे में भी जान लेते हैं। इनिशियली इसे इस्टेब्लिश किया गया था 1945 में और ये इसके लिए रिकमेंडेशन जो दी थी वो दी थी डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने। अब यहाँ आपको एक चीज़ याद रखनी है, इनिशियली इसका नाम सेंट्रल वाटर कमीशन नहीं था, इसका नाम था central waterway irrigation and navigation commission, जिसको काम ये दिया गया था कि कैसे हम भारत के अंदर बाढ़ कम कर सकें। अ, मतलब आप ये मान के चले कि हम हर तरह का काम, जैसे जो वाटर से रिलेटेड है, चाहे इरिगेशन हो या ड्रिंकिंग वाटर की सप्लाई हो, उन सभी का काम इस एक ऑर्गेनाइजेशन को देते हैं। एंड वेरियस गवर्नमेंट स्कीम्स के लिए, जैसे जल शक्ति मिनिस्ट्री की जो भी स्कीम्स होती हैं उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट इनसे सलाह लेती है, साथ के साथ स्टेट गवर्नमेंट्स भी अपने प्रोग्राम्स के लिए इनके लिए सलाह लेती है। तो यहाँ पर जो भी स्कीम्स आपकी लॉन्च होती है, चाहे फ्लड मैनेजमेंट से रिलेटेड हो, इरिगेशन से, ड्रिंकिंग वाटर से, हाइड्रोलॉजिकल या हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी की जनरेशन से, तो उन सभी के बारे में इनसे सलाह ली जाती है। तो इस आर्टिकल में आपको इतना ही याद रखना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे ट्रेडिशनल मेडिसिन के बारे में। देखिए, अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और डब्ल्यू एच ओ ने मिलकर इस बात पे स्ट्रेस किया है कि हमें फोकस करना चाहिए ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर। अब यहाँ इसका एक हेडक्वार्टर भी इस्टेब्लिश किया गया था, यानी कि W H O global centre for traditional medicine, जिसका हेडक्वार्टर बनाया गया था गुजरात में। इसकी पहली समिट इस साल हुई थी। इस समिट में जी ट्वेंटी मेंबर्स को भी बुलाया गया था। अब ये यहाँ पर फोकस किया गया है गांधीनगर डिक्लेरेशन के ऊपर, जहाँ पर हमने ये कहा था कि भाई हमें ट्रेडिशनल मेडिसिन के लिए एक डेडिकेटेड प्लेटफॉर्म बनाने की ज़रूरत है। अब इस प्लेटफॉर्म से हम बेसिकली ट्रेडिशनल मेडिसिन की जो हमारी नॉलेज है इसे प्रमोट करना चाहते हैं और इससे एक बेनिफिट अभी रिसेंट टाइम में हमें देखने को भी मिला है। मॉडर्न ड्रग्स की डिस्कवरी में ये हेल्प कर रहा है। जैसे एस्प्रिन प्रीवेंकल, ये एक तरह का आप ये कह सकते हैं बीमारी है जिसको ठीक करने के लिए ट्रेडिशनल मेडिसिन का इस्तेमाल किया गया है मॉडर्न ड्रग्स के अंदर। तो यहाँ एक रिकमेंडेशन दी गई है इस समिट के दौरान कि हम कैसे इंटीग्रेट कर सके ट्रेडिशनल नॉलेज को विद दी कॉम्प्लीमेंट्री जो आपकी अभी जो मेडिसिन चल रही है उनके साथ, ताकि एक नेचुरल हेल्थ सिस्टम को हम क्रिएट कर सकें। साथ के साथ एविडेंस बेस्ड, क्योंकि देखिए जनरली इनके अंदर ट्रायल्स नहीं होते, क्लिनिकल ट्रायल्स एंड ऑल, अगर होते भी हैं तो ट्रेडिशनल मेडिसिन में बहुत कम रिपोर्ट किया जाता है उन्हें। तो हम उनको एविडेंस बेस्ड बनाना चाहते हैं और एक्शनेबल बनाना चाहते हैं कि ताकि उसके ऊपर कुछ एक्शन लेके हम मेडिसिन को डेवलप कर सकें। इससे बेनिफिट ये होगा कि हम साइंस के इस्तेमाल से ट्रेडिशनल मेडिसिन को और ज़्यादा अच्छे से प्रमोट कर पाएंगे और उनके ट्रू पोटेंशियल को हम अचीव कर पाएंगे। अब यहाँ आपके लिए एक सवाल है, W H O global centre for traditional medicine इसका हेडक्वार्टर गुजरात में है। गुजरात में कौन से एरिया में लोकेटेड है आपको कमेंट बॉक्स में आज बताना है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम जानेंगे एमियोट्रॉफी लेटरल सेरेलोसिस के बारे में। अब ये क्या है? ये एक तरह का न्यूरो डीजनरेटिव डिजीज है जहां पर नर्व सेल के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है। नर्व सेल में भी पर्टिकुलरली अगर बात की जाए तो मोटर न्यूरॉन्स के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, जिसकी वजह से बॉडी की वॉलंटरी एक्टिविटीज़ कम हो जाती है, जैसे वॉकिंग, डांसिंग, सोचने समझने की क्षमता, जज करने की क्षमता, इनके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। ये एक तरह की प्रोग्रेसिव डिजीज़ है जो कि जेनेटिक नेचर की है, मतलब माँ बाप से बच्चे में आती है। अब यहाँ पर इस डिजीज़ के बारे में आपको इतना ही जानना था। जनरली UPSC बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएगी तो आपका क्वेश्चन लगभग इससे बन ही जाएगा। अब अगर आप भी हमारी UPSC मंच फैमिली का पार्ट बनना चाहते हैं तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके इन हैंड रिटन नोट्स को वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।